स्वागत है आपका इस वक्त की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आपको बता दूँ, hathras kand में निकला जबलपुर का कनेक्शन है। एसआईटी की जाँच में पीड़ित की फर्जी रिश्तेदार का खुलासा हुआ है। पीड़ित परिवार की फर्जी रिश्तेदार बनकर रह रही थी महिला। महिला का नाम rajkumari bansal बताया जा रहा है। जबलपुर की रहने वाली है राजकुमारी। पीड़ित की भाभी बनकर मीडिया में दिया था बयान। गाँव वालों को उकसाने और झूठी अफवाह फैलाने का भी आरोप है। नाम का खुलासा होने के बाद अंडरग्राउंड हुई rajkumari bansal. इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, hathras से जुड़ी हुई जबलपुर की रहने वाली rajkumari bansal लगातार मीडिया में बयान दे रही थी। फर्जी रिश्तेदार बनकर वहाँ पर विक्टिम की जो फैमिली है उसके साथ रह रही थी। ये तस्वीरों में हम आपको दिखा रहे हैं जो मार्क किया हुआ है, जी हाँ, यही है rajkumari bansal जो कि जबलपुर की रहने वाली है। और एसआईटी ने इस बात का खुलासा किया है कि ये रिश्तेदार नहीं है, फर्जी रिश्तेदार बनकर रह रही थी। मीडिया में जबरदस्ती बरगलाने की कोशिश कर रही थी, गलत बयानबाजी कर रही थी, साथ ही साथ परिवार को भी भटकाने की कोशिश कर रही थी। इस वक्त की आपको बड़ी खबर और बड़ा अपडेट बता रहे हैं hathras kand से जुड़ा हुआ। rajkumari bansal जबलपुर की रहने वाली है। ये जो तस्वीर आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, रेड मार्क के साथ दिखा रहे हैं। सी, सीधे चलते हैं hathras ग्राउंड रिपोर्ट के लिए। रोहित पुनेठा हमारे साथ जुड़ गए। रोहित, rajkumari bansal का नाम आ रहा है, जबलपुर की रहने वाली है, हम लगातार स्क्रीन पर दिखा भी रहे हैं। क्या है पूरा मामला और ब्रेक थ्रू एसआईटी को कैसे मिला, कैसे पता चला कि ये महिला जो है वो फर्जी रिश्तेदार है? क्या वहाँ पर एसआईटी ने जब परिवार से बातचीत करी उसके बाद खुलासा हुआ कि ये परिवार के सदस्य नहीं है, बाहरी सदस्य थी और सिर्फ और सिर्फ गलत बयानबाजी और परिवार को भटकाने की कोशिश कर रही थी?
देखिए रजत, मैं मैं बिल्कुल अभी अब से जस्ट मैं दो चार मिनट पहले ही मैं अभी जो पीड़ित परिवार है उनके साथ था, इसी को लेकर मैं बातचीत कर रहा था उनसे कि एग्जैक्टली क्या ये है और क्यों जो एसआईटी है वो इस इस महिला को ये बता रही है कि वो जो इसका नक्सली कनेक्शन है। लेकिन पीड़ित परिवार इस बात से इनकार कर रहा है। डायरेक्टली मेरी बात हुई, जो पीड़िता है उनकी बुआ से मेरी बातचीत हुई, वो इस बात को बिल्कुल नकार रही। मैंने उनको तस्वीर दिखाई क्योंकि मेरे मोबाइल में वो फोटो थी। मैंने उनको फोटो दिखाकर पूछा कि ये कौन है, तो उन्होंने छूटते ही कहा इनका नाम राजकुमारी है। मैंने कहा आप इनको कैसे जानते हैं, तो उनका कहना था, उन्होंने माना है कि ये हमारी रिश्तेदार हैं और हमारी रजामंदी से ही घर पर थी, हमको पता था इनकी मौजूदगी का। और वो ये भी दावा कर रही हैं कि जब हम लोग एंट्री करते हैं अंदर पीड़िता के घर तो पुलिस बाकायदा एक लाल रजिस्टर लेकर बैठती है। उनका ये भी दावा है कि रजिस्टर में बाकायदा एंट्री हुई है और एंट्री के बाद उनके पूरी आ, पूरे कहाँ से वो आई हैं, क्या उनका फोन नंबर है, क्या चीज़ है, सब एंट्री के बाद ही उनको अंदर जाने की परमिशन मिली है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो पीड़ित परिवार है वो खुद इस बात को मान रहा है कि हाँ वो हमारी रिश्तेदार है। मैंने उनसे पूछा कि भाई आपका कैसे कनेक्शन है, कैसे आपकी रिश्तेदारी है, तो उनका कहना था कि पीड़िता की भाभी की भाभी की परिचित हैं ये और इस बुरे वक्त में परिवार को सांत्वना देने के लिए वो मौके पर मौजूद थी। मैंने उनसे फिर अगला सवाल किया कि फिर ये बात क्यों सामने आ रही है, क्या इनका कोई नक्सल कनेक्शन है? तो उनका कहना था कि हमको इस बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन हम सिर्फ इतना बता सकते हैं कि हाँ ये हमारी रिश्तेदार हैं और हम इनको अच्छे से जानते हैं और हमारे कहने पे ही ये घर पर रुकी थी।
रोहित, एसआईटी एसआईटी क्या करी? क्या एसआईटी बार बार ये बात कह रही है, क्या सूत्रों से आपको खबर मिल रही है कि ये वहां पर उकसाने के लिए गई थी?
नक्सल कनेक्शन को ले
क्या इनका पीएफआई से कोई कनेक्शन है? क्योंकि बार बार अगर परिवार आपसे बातचीत में ये बात मान रहा है कि हाँ वो जानती हैं, दूर की रिश्तेदार है, और एसआईटी कह रहा है कि नहीं ये ये जो भी सदस्य है वो सही नहीं है, निगेटिव किरदार है, वहां पर भड़काने की कोशिश करी गई है, क्या कोई ऐसे संगठन से तो नहीं वास्ता है जो वहां पर दंगा फैला सकता था? पहली चीज। दूसरी चीज, आज क्या एसआईटी रिक्रिएशन करने जा रही है? आज एसआईटी पूरे दिन क्या क्या काम करेगी रोहित हाथरस में?
देखिए, मैं आपके पहले पहले सवाल का जवाब देता हूं। जहां तक एसआईटी की बात है, एसआईटी की एक जांच जो चल रही है रजत, उसके बारे में अभी एसआईटी किसी भी चीज को शेयर नहीं कर रही है। बहुत गुपचुप तरीके से जांच एसआईटी इस मामले में कर रही है और पुलिस लाइन जो है यहाँ का हाथरस का, वहां पर एसआईटी को एक ऑफिस दिया गया है। उसी ऑफिस में बैठकर एसआईटी की टीम जांच कर रही है और जो लोग हैं उनको पूछताछ के लिए बुला रही है। बाकायदा चिन्हित एसआईटी ने किया है और ये जानकारी अब एसआईटी को कैसे मिली है, कहाँ मिली है, इस बारे में अभी कोई भी डिटेल नहीं मिल पाई है। लेकिन जब हमने उनसे पूछा, वहां पर जो जो पीड़िता के परिजन हैं उनसे हमने पूछा, उनकी बुआ से पूछा कि क्या इनका कोई नक्सल कनेक्शन है, उन्होंने कहा हमको ऐसा नहीं मालूम है, किसी नक्सल कनेक्शन का मालूम नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा हाँ हमको पता है कि जबलपुर में रहती हैं। उन्होंने बताया ये डॉक्टर हैं, उन्होंने बताया इनके पति डॉक्टर हैं, उन्होंने बताया कि इनके दो बच्चे हैं और किसी भी तरह के नक्सल कनेक्शन की बात से उन्होंने इनकार किया है। कह रहे हैं हमारी नॉलेज में नहीं है कि किसी भी तरह का कोई नक्सल कनेक्शन इनका है या नहीं है। इस बात को वो पूरी तरह से नकार रहे हैं। मैंने एक बार नहीं, मैंने बार बार पूछा, मैंने बार बार तस्वीर दिखाई, मैंने कहा देख लीजिए क्या यही वो महिला है, क्या यही वो लेडी है जो आपके घर पर थी? उन्होंने कहा हाँ यही है, हमारे साथ बैठती थी, हमारे साथ। आ, उन्होंने मैंने मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा क्या वो मीडिया में बयान दे रही थी, आपने सुना कभी मीडिया में बयान देते हुए? तो उन्होंने बताया कि बहुत से लोग बयान दे रहे थे, हमारे घर परिवार के लोग बयान दे रहे थे। अब उनको इस बारे में इल्म नहीं है कि इन्होंने क्या बयान दिया या क्या बयान नहीं दिया, लेकिन उन्होंने सिर्फ इस चीज को माना है कि हाँ हम इनको पहचानते हैं, मैं आइडेंटिफाई कर रही हूं इनको कि हाँ ये हमारे रिश्तेदार हैं और हमारी रजामंदी के बाद ही घर पर रुकी थी।
रोहित, एसआईटी क्या करेगी आज? क्या एसआईटी परिवार से पूछताछ करेगी, पहली बात, और क्या पूरे सीन को रिक्रिएट किया जाएगा?
ये हुआ पहले सवाल का जवाब। देखिए, परिवार से पूछताछ की संभावना रजत बहुत कम है। एसआईटी आज परिवार से पूछताछ करेगी, इस बात की संभावना बहुत कम है, क्योंकि एसआईटी अब डायरेक्टली घर पर नहीं आ रही है। एसआईटी को जिससे भी पूछताछ करनी है उनको अब एसआईटी अपने पास बुला रही है पूछताछ के लिए। इसके लिए बाकायदा पहले इस चीज को एश्योर किया गया कि जो भी लोग हैं उनकी पहले सुरक्षा अच्छे से हो। यहाँ पर बाकायदा हर एक जो परिवार का सदस्य है उसको एक परिवार एक सदस्य को दो पीएसओ यानी कि दो पर्सनल जो पुलिसकर्मी हैं वो उनकी सुरक्षा में लगाए गए हैं। तो लंबी चौड़ी पुलिस की फौज है यहाँ पर जो उनकी सुरक्षा कर रही है। ऐसे में अगर एसआईटी को पूछताछ करनी है तो एसआईटी उनको पुलिस लाइन बुलाएगी, वहां पर पूछताछ। जहां तक रही सीन रिक्रिएशन की बात, हम भी उसी बात का इंतजार कर रहे हैं कि सीन रिक्रिएशन के लिए एसआईटी की टीम आती है नहीं, क्योंकि सुबह सूत्रों के हवाले से हमको खबर मिली थी रजत कि एसआईटी सीन को रिक्रिएट करेगी और कहां करेगी मैं आपको बता दूं कि जहां मैं खड़ा हूं यहां से तकरीबन तकरीबन डेढ़ सौ, दो सौ मीटर आगे जो एक जगह है जहां पर, जहां का आपको याद भी होगा, एक वीडियो वायरल हुआ था, उस वीडियो में एक दराती देखी गई थी, उस वीडियो में एक चप्पल देखी गई थी। वो वही जगह है जहां पर एसआईटी हो सकता है कि पूरे सीन को रिक्रिएट करे, क्योंकि यही दावा किया जा रहा है कि वही जगह है जहां पर गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया गया, जहां पर पीड़िता घास लेने के लिए गई थी, उसको घसीटते हुए जो चारों आरोपी हैं वो अंदर ले गए और फिर उसके साथ गलत काम किया, उसका उसका गैंगरेप किया। तो अगर एसआईटी आएगी तो सबसे पहले वहीं पर जाएगी, लेकिन अभी तक एसआईटी के आने को लेकर कोई भी कंफर्मेशन यहां पर अभी तक नहीं मिला है। सुबह से यही कहा जा रहा है कि हाँ थोड़ी देर में एसआईटी की टीम आएगी, थोड़ी देर में एसआईटी की टीम आएगी, लेकिन वही जो घटनास्थल जिसको बताया जा रहा है वो वहीं तक आएगी एसआईटी की टीम, वहां पर उनको सीन का रिक्रिएशन करेगी और वहीं से लौट जाएगी।
रोहित, आप आप नजर बनाए रहिए, जैसे ही कोई अपडेट होगा ग्राउंड पर एसआईटी आती।